बिस्मिल्लाहिराह्मानुराहिम, अस्लाउलेकूम क्लास वन कैसे हैं? मैं आपकी उर्दू की टीचर अपनी उर्दू की बुक ओपन करें और पेज नंबर 12 पर आजएं चलें पढ़ें मेरे साथ क्या लिखा है? मिलाईए नीचे आजएं काफ अलिफ का प्लस टे काट अब हमने इसको मिला कर लिखना है कैसे लिखेंगे? काफ अलिफ का प्लस टे क्या बना? काट तो हमने जोड के लिखना है काफ अलिफ का टे साकिन काट सेकिंड वर्द है लाम अलिफ ला प्लस लाम लाल तो जोड़ के कैसे लिखेंगे लाम अलिफ ला लाम साकिन लाल थर्ड वर्ड है हे अलिफ हा प्लस रे हार तो जोड़ के कैसे लिखेंगे हे अलिफ हा रे साकिन हार फिर है बे अलिफ बा प्लस बे अलिफ बा तो जोड़ के लिखेंगे बे अलिफ बा बे अलिफ बा बाबा फिर लिखा हुआ है नून अलिफ ना प्लस नून अलिफ ना तो क्या बना ना ना नून अलिफ ना नून अलिफ ना लास्ट वर्ड है सीन अलिफ सा प्लस रे अलिफ रा सारा तो जोड़ के लिखेंगे सीन अलिफ सा रे अलिफ रा सारा च चलें आगे बढ़ें, पढ़ें किया लिखा है? अलग कीजिए. क्या words है? तार. तार को अलग करके कैसे लिखना है? मैं आपको बता रहे हूँ. ते प्लस अलिव प्लस रे तार सेकंड वर्ड है नान नान को कैसे लिख जरेंगे? नून प्लास अलीफ प्लास नून फिर इसी तरह लिखा हुआ है गाल गाल को अलग करके कैसे लिखेंगे सबसे पहले हम लिखेंगे गाफ फिर अलीफ और फिर लाम अब नमबर फोर पे लिखा हुआ है बाजा बाजा बे सबसे पहले हम मेरा वर्ड्स होगा बे फिर उसके बाद अलीफ, जीम, अलीफ, तो क्या बन जाएगा बाजा और उसके नीचे लिखा हुआ है चाटा, उसी तरह, सबसे पहले हम लिखेंगे चे प्लस अलीफ, प्लस टे, प्लस अलीफ, फिर है हारा, हे, प्लस अलीफ, प्लस रे, प्लस अलीफ, तो वर्ड्स बनेगा हारा चलें, पेज नंबर 12 पर दुबारा आएं, पढ़ें, लिखा हुआ है, कौपी पे काम, ये काम आपने कौपी पे किस तरह करना है, वो मैं आपको कौपी पर लिखकर बताती हूँ आप अपनी उर्दू की कौपी ओपन करेंगे, सबसे पहले मार्जन ड्रो करेंगे, अन्वान लिखेंगे, उसके बाद आगे उसकी लिखेंगे, वन फिंगर स्पेस के साथ उर्दू अदब, सेकंड लाइन में आएंगे, वहां लिखेंगे वजाहत, फिर वन फिंगर स्प के लिखना है चे अलिफ चाट टे साके चाट इसी तरह आपने ये पेज अपना मुकमल करना है चले नीचे लिखा हुआ है अलाग कीजिए वर्ड़ है बात अब इसको कैसे अपने अलाग करना है वो भी मैं आपको कोपी पर बताती हूं उसी तरह आप लिखेंगे अन्वान उर्दू अदब वजाहत में लिखेंगे जोड तोड जोड तोड वर्ड़ था बात कैसे तोड़ के लिखना है बे प्लस अलीव ब्लस प्लस ते बात और इसी तरह पेज नबर 12 को आपने अपनी कोपी पर मुकमल करना है लिखना और याद करना है